Press the bell icon for all update from Khabri Hindustan. 5 मई यानी कल gulshan kumar का बर्थडे था। अगर आज वो हमारे बीच होते तो वो 62 साल के होते। उनके बेटे भूषण कुमार आज देश के जाने माने फिल्म निर्माता हैं। gulshan kumar ने अपने दम पर फिल्मी संगीत का चेहरा बदलने का काम किया है। एक दौर था जब फिल्मी गाने या तो सिनेमा के दौरान या रेडियो पर ही सुनने जाते थे। gulshan kumar ने t-Series के कैसेट के जरिए संगीत को घर घर पहुंचाने का काम किया। 5 मई 1956 को gulshan kumar का जन्म देश की राजधानी दिल्ली में एक पंजाबी अरोड़ा परिवार में हुआ था। उनका मूल नाम गुलशन दुआ था। उनके पिता दिल्ली के दरियांगज बाजार में एक फलों के जूस की दुकान चलाती थी। वहां से शुरू हुई उनकी यात्रा एक अलग मुकाम तक पहुंची। gulshan kumar की कहानी जीरो से हीरो बनने की कहानी है। उन्होंने इंडियन म्यूजिक इंडस्ट्री में ऐसे समय पर कदम रखा जब ये धीरे धीरे पॉपुलर हो रहा था। वो अपनी मेहनत और जज्बे से संगीत उद्योग को काफ़ी आगे ले गई। उन्होंने सोनू निगम जैसे कई गायकों को ब्रेक देकर उनके करियर में अहम योगदान दिया। गुलशन ने super cassettes industries limited company बनाई, जो भारत में सबसे बड़ी संगीत कंपनी बन गई। उन्होंने इसी संगीत कंपनी के तहत t-Series की स्थापना की। आज t-Series देश में संगीत और फिल्म निर्माण की दिशा में एक बड़ा नाम है। gulshan kumar ने अपने धन का एक हिस्सा समाज सेवा के लिए दान करके एक मिसाल कायम की। उन्होंने वैष्णो देवी में एक भंडारे की स्थापना की, जो आज भी तीर्थयात्रियों के लिए निःशुल्क भोजन उपलब्ध कराता है। गुलशन 1992 से 1993 में सबसे ज़्यादा टैक्स देने वालों में से थे। ऐसा माना जाता है कि गुलशन ने मुंबई के अंडरवर्ल्ड की जबरन वसूली की मांग के आगे झुकने से इनकार कर दिया था, जिसके कारण उनकी हत्या कर दी गई। 12 अगस्त 1997 को मुंबई में एक मंदिर के बाहर गोली मारकर गुलशन की हत्या कर दी गई थी। हाल ही में उनका नाम तब चर्चा में आया जब उनकी बायोपिक में akshay kumar के मुख्य किरदार निभाने की खबर आई थी। बाद में यह फिल्म टल गई थी। gulshan kumar की मृत्यु के बाद उनके पुत्र भूषण कुमार ने सुपर कैसेट्स इंडस्ट्रीज लिमिटेड की जिम्मेदारी संभाल ली। उनकी बेटी तुलसी कुमार भी एक जानी मानी सिंगर है।